नवस्कार साथियों तो चली हम लोग बात कर रहे हैं सामान ग्यान से संब्धित तो इसमें हम लोग इतिहास टॉपिक लिए हुए हैं इतिहास में लाश्ट लेक्चर में हम लोग ने देखा था आपका भारत का राष्टी यांदोलन देखा था और सतंता प्राप्ति था हम लोग बात कर चोगे थे आज बात करेंगे हम लोग नेहरू यूग के बारे में याद रखना आपके सामान ग्यान से संब्धित जितने भी लेक्चर होंगे फिर चाहे वो इस्टरी के हो इतिहास के हों भूगल के हों संब्धान के हों वो सभी आपको एकी जगह मिल जाएंगे वो आपके सामान ग्यान के लाम से जो फिलेलिष्ट सूची है उसी में डले रहेंगे ठीक याद रखना क्रम से डले हुए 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 नेहरू यूग भारत की सुतंता से 1964 तब 15 अगस्त 1947 को 15 अगस्त 1947 को भारत सुतंत गोसित हुए लॉड माउंट बेटन सुतंत भारत की पिथम गवर्न जनरल तता पंडि जवाहलाल नहरू सुतंत भारत की पिथम पिधान मंत्री निवत किये गये तो आपको याद रखना है आपका भारत कब आ जाद हो गया 15 अगस्त 1947 को इसमे आपके पहले सुतंत गवर्न जनरल कौन थे लॉड माउंट बेटन और पिधान मंत्री आपके पंडित जवाहल लाल नहरू 27 अक्टूबर 1947 को पाकिस्तान द्वारा कस्मीर पर आकमर किया गया कस्मीर का भारत संग में बिले और भारतिय सना का कस्मीर में परवेश किया गया 30 जनर्वरी 1948 को नई दिल्ली में नाथुराम गोर्ण से द्वारा महतमा गांधी की गोली मार कर हत्या कर दिगे तिस जन्वरी 1948 को नई दिल्ली में नातुराम गौण से द्वारा मतमागान दिगी गोली मारकर हत्या कर दिगे 21 जून 21 जून 1948 चक्कवर्ती राजगोपालाचारी लॉर्ड माउंट बेटन के स्थार पर सुतन्त भारत की पित्थम भारतिये गवर्नर जनरल न्यूप किये गए तो आपको याद रखना है चक्कवर्ती राजगोपालाचारी पित्थम भारतिये गवर्नर जनरल थे भारत की सत्रे सेप्टम्बर 1949 को हैदराबाद रियासत का भारत में भारसंग में बिलाई किया गया तीन नवंबर 1948 को पिदान मंतरी पंडी जवाहलाल नेरू द्वारा सेटराष्ट संडुकू के महासभा में संबोधित किया तीन दिसम्बर 1949 सरी 13 दिसम्बर 1948 भारत पाकिस्तान की वीच कस्मीर को लेकर योध विराम हुआ पंडर जनवरी 1944 चनल के एम करियप्पा पिथम भारतिय सेनाध्यक्ष ने उपकिये गए पूछ लिताएगी पिथम भारतिय सेनाध्यक्ष कोंती तो याद रखना है केम करियप्पा 9 सेप्टमबर 1949 को हिंदी राष्ट भासा की रूम में स्विकार की गए 6 एक्टूबर 1949 को राष्टी ये रक्षा कादमी का सिलन्यास किया गया 26 नवर 1949 को समिधान सबादवारां भारतिय समिधान अंग्रीक्ष एवं सर्वोच नियाले की इस्थापना की गई इसी समय 24 जनवरी कब 24 जनवरी 1950 को समिधान सबादवारां जनगर्मन राष्टगान की रूम में स्विकार किया गया 24 जनवरी 1950 को 26 जनवरी 1950 को भारतिय समिधान लाग हुआ राष्ट चिन्य असोक इस्तम अंग्रीक्ष एवं समिधान की लाग हुए थे जैसा कि आपको पता हुआ 26 नवर को आपका कुछ परावधान समिधान की लाग हुए थे पूरू रूप से आपका 26 जनवरी 1950 को ही लाग हुआ नौ परवरी 1991 में सुतंद भारत में पहली जनगरना पैरम हुई तो ये भी आपसे बहुत बार पूच लिया है पूच सकता है कि सुतंद भारत में पहली जनगरना पैरम को हुई तो नौ परवरी 1959 में एक अपरेल उन्निस सो इंक्यावन को पितम पंच वरसी योजना पेरम हुई अठारे जून उन्निस सो इंक्यावन में भार्दिय सम्मिधान में पहला संसुदन गब हुआ भारती सम्मीधान में पहला सम्मीधान संसुदन कब हुआ? 1959 में 21 फरवरी 1952 historians 21 फरवरी 1952 भारत के पहले आमचुनाव संपन हुए यह तो आपका UPCS में 3-4 बार पूच लिया है कि भारत के पहले आमचुनाव कर भारता थे? 1952 में 12 मही 1952 को पहली लोगसबा की बेठकुई, 12 एक्टूबर 1953 को आंधिपिदेश नामक नवीन राज गठित किया विया, 1 एक्टूबर 1953 में स्रीमत्ती विजयाल अच्छ में पंडित सैप्तराष्ट महासबा की पहली महला अध्यक्च बनी 28 जून 1955 को चीन के पिदान मंत्री चारू एन लाई की भारत यात्रा की द्वरान पंचिसील समझोती पर हस्ता अक्छर किया विया, आठ जुलाई 1954 भाकडा नागलबान का सिलन्यास किया विया, नवंबर 1955 भारत में पितंबार भारत अर्थन पदम भीभूसन पदम भूसन पदम सिरी आधी नागरिक सम्मानों से सम्मानित करने का प्यारम किया विया, उननीस सो चंगमर में याद रुपना है आपको। 21 जून, 21 जून 1955 अखिल भारतिय कॉंग्रेस कमीटी की आवडी चेन्नाई अधीब्येशन में समाजवादी समाज का लक्ष सुईकार किया विया, 28 मई 1956 को, प्रांस द्वारा पुडू चेरी, कर माईकल और माही की अपनी बस्तियों को भारत को समल्पित करने, हित्वी द्वी पक्षिये संदी पर समझोते किया विया, फिर उसके बास 22 मार्च 1957, भारत सरकार द्वारा एक सक संबत को, भारतिये राष्टिये पंचांग की रूम में सुईकित किया विया, 1957 में भारत सरकार द्वारा सक संबत को, भारतिये राष्टिये पंचांग की रूम में सुईकित किया विया, एक अपरेल 1957, एक अपरेल 1957 को, भारत में दूसरा आम चुनाओ संपन हुगा, पंडि जवाहल लाल नेहरू द्वारा, पिदान मंत्री के रूम में पुनाहा सपत गेहन किया गया, पाँच अपरेल 1957, डॉक्टर राजन पे साथ दूसरी बार भारत की राष्टपती बने, पंडि जवाहल लाल नेहरू दुबारा पिदान मंत्री बने, और डॉक्टर राजन पे साथ दुबारा राष्टपती बने, 14 नवंबर 1957 में, पंडि जवाहल लाल नेहरू के जणम दिवस बाल दिवस के रूम में मनाने का प्यारम किया गया, 14 नवंबर 1957 से आपका बाल दिवस मनाया जाने लगा, पंडि जवाहल लाल नेहरू के जणम दिवस के रूम में, 22 परवरी 1958 को महां सतंता संगराम सेनानी मौलाना अबुल का जाव कलाम आजात का नितन हो गया 1958 22 परवरी को ठीग 22 अपरेल 1958 को वाइस एडमिरल रामदास कटारी भार्दियन होसे ना कि पेथम अध्यक्ष निउप्त किये गए दो परवरी 1969 को स्रीमती इंद्रागांदी कॉंग्रेस की अध्यक्ष बनी 1961 में आपकी स्रीमती इंद्रागांदी कॉंग्रेस की अध्यक्ष बनी 31 मार्च 1969 को तिबद पर चीन का आखमण एव राजनितिक सर्ण के लिए 14,000 सर्णाथियों से वहां के धरमगुरू यह मसासक दलाई लामा का भारत आगमन हुगा 1 माई 1960 को ततकालीन बंबई प्रांद का वेभाजन का नए राष्ट महाराष्ट गुजरात का बनाये गए ति बंबई प्रांद को अलग कर गए 26 नवंबर 1960 बहारत में पहली STD सेवा कानपूर एवं लखनु के मत प्यारम की दे बहारत में पहली STD सेवा कानपूर एवलखनु में किमत प्यारम की गए थी 26 नवंबर 1960 19 दिसंबर 1960 19 दिसंबर 1960 पंडित जवाहल लाल नहरू की पाकिस्तान यात्रा एवं पाक राष्टपती अयूप खान के साथ सिंदू नदी जल बटवारी की संदी पर हस्ताक्चर की गए याद रखना है सिंदू नदी जल बटवारी की संदी पर हस्ताक्चर 1960 में की गए थी इसंबर पंडित जवाहल लाल नहरू और पाक राष्टपती अयूप खान के बीच 24 फरवरी 1961 आता है मद्रास राजी का नया नाम तमिलाड़ हुआ पहले मद्रास के नाम से जाना जाता था तमिलाड़ को इसका नाम 1961 में तमिलाड़ पुड़ा 18 दिसंबर 1961 भार्तिय सेना द्वारा गोआ दमन द्वीप को पुर्दगाली सासन से मुक्ती दलाई 1961 में सबसे पहले आपके पुर्दगाली आये थे 1458 में के करी और सबसे बाद में गए 1971 के करी मैं 1961 मैं 1962 तीसरे आमचुनाव में सभी राजियों एबं संग सासी छेत्रों में कॉंगरीस पारती सत्तर रूड पंडी जवालाल नहरू पिधानमंत्री बने पितक नागलेंड संग सासी छेत्र का गठन किया गया गवास अंग सासी छेत्र बना डॉक्टर स्रेफपल्ली राधाकिष्णा राश्वती पधवर निर्वाचित हुए 1962 की ये घटनाए ठीक है मैं 1962 के करी पाद सेप्टमबर 1962 पाद सेप्टमबर 1972 डॉक्टर स्रेफपल्ली राधाकिष्णा का जनम सिक्छक दिवस सिक्छक दिवस की रूम में मनाई जाते हैं सरवपल्ली डॉक्टर स्रेफपल्ली राधाकिष्णा की जनम दिवस के रूम में सिक्छक दिवस आपका मनाई जाते हैं 20 अक्टूबर 1968 देश की उत्री सीमा नेफा उलद्दाक पर चीन द्वारा आकमर किया गया 26 अक्टूबर 1962 राष्टपती द्वारा आपातकाल की गोश्णा की गया यह पहला आपातकाल है अपने तीन बार लगा तो यह पहला था 26 अक्टूबर 1962 21 नवमर 1962 चेन द्वारा एक पक्षिय योद बिराम गोशित किया गया 21 नवमर 1963 को पूबर राष्टपती डौक्टर राजिन पिसाथ का नेधन हो गया 1963 में पूबर राष्टपती राजिन पिसाथ साब का नेधन हो गया एक देसमबर 1963 नागेलेंड भारत का सूलैवा राजि बना 27 में 1964 को पंडित जवाल लाल नेधन हो गया 27 में 1964 को पंडित जवाल लाल नेधन हो गया 9 जून 1964 को लाल भाधूर साक्सी भारत की पिधान वंतरी बने नेहरुजी के नेधन के बाद आपके लाल बहादुर सास्त्री जी भारत के पिधानवंत्री बने तो ये था आपका नेहरुई आगे हम लोग बात करेंगे आधुनिक भारत की राजनेति एवं राष्ट्रो आधी संस्थाओं के बारे में